वेल्कम टु के एस अकाडमी तो इस प्रेजेंटेशन में जो हम बात करें इस इंसर्शन इन एर्य जिसमें हम क्या करेंगे नम्बर ओफ एलिमेंट एंटर कराएं एंटर करादी हमने एर्य की वैल्यू पोजीशन एंटर करें कौन सी पोजीशन पर हमें काम करना है एंट उसमें कौन सी नई वैल्यू से दाल दी पोजीशन अगर याद हो तो हम के लेते थे एंट वैल्यू जो हम आइटम यूज़ कर रहे थे अपनी अल्गॉर्ट हम अब हो क्या रहे है आए प्लस वान को इसी मतलब ए hierarchy of four में Veterowski की value जाल रहे है एर फ्री में जो पोजीशन बची है अबन हम ठर्ड्ब पोजीशन के रहे है लेकिन actual में तो वो इक्शीन होगी हमारे area में क्योंकि zero से शुरू होता है तो हमने हमने जो position डाली उससे minus one कारकी area of 2 में जाके हम अपनी value डाल देंगे so let us execute and run the program क्योंकि area में क्या होता है अगर हम 5 बोल रहे हैं तो actual में area में वो value 4 number पर होती है एक कम हो जाती है इसलिए हमने position minus 1 किया है enter the number of element in the area 5, 1, 3, 4, 5, 6 मैं चाहता हूँ कि second number वाली position पर मैं 2 enter करा हूँ क्योंकि मैं second number वाली position पर 2 दालना भूल गया तो मैं 2 दाल देता हूँ second number position पर answer आगा 1, 2, 3, 4, 5, 6 so this overall method is insertion सारे note कर लेना pause कर कर के video देखते लेना सारा कुछ दिखा रहा हूँ इतना ही ठीक है I hope सब कितनी बात समझ आगी है इसके बाद हम बात कहते है deletion की deletion में just उल्टाओता हूँ उदर array of i plus 1 में i दाल रहे थी इतर array of i में i plus 1 दालेंगे and n को minus 1 करते हैं position को minus minus तो करना ही पड़ेगा क्योंकि जो हम position दालेंगे उससे कम करके ही array में आईगी minus 1 करके ही आईगी ठीक है सारा कुछ वैसे का वैसी ठीक है position दाली and वो position में हमने ठीक है कम कर दिया and overall जो है value कम होईगी final value तो कम होईगी क्योंकि overall जो पहले 5 आ रहे थे वो अब 4 हो जाएगी क्योंकि deletion किया मैंने कुछ है ठीक है एंटर दे साइज 5 1,2,3,4,5 third position को मैं delay करना जाता हूँ 1,2,4,2 आ रहे हैं कुछ हो सकता है मेरे से गलती ही जो तो 1,2,3 हट गया अपने अब ठीक है सो यह है हमारी presentation का काम ठीक है I hope सब को यह बात deletion in array भी समझ आया होगा so that's all for this presentation और किसी को इसमें भी समस्या है तो कमेंट सेक्शन पर मैसेज कर सकता है so यह एरे के insertion, deletion, operations थी यह 1D array यहां तुमारा खतम हो जाता है इसके बाद अगर कुछ searching यह अल्ग और पढ़नी हो तो वो सारे उसके लिए मैं को नीचे कमेंट सेक्शन पर मैसेज करता है और उस पर भी वीडियो बन जाएगे और अपडेट हो जाएगे so that's all for this presentation कोई समस्या है तो कमेंट सेक्शन पर मैसेज कर सकता है so that's all for this presentation thank you